दोस्तों आज मेरे पास है यहाँ पर टफ A15 2021 एडिशन जो की अभी हाली में लांच हुआ है इन इंडिया एंड यह exclusively मेरे पास आया है अभी यह फिलाल आप लोगो स्टोर में कुछ दिनों में देखने को मिलेगा और यहाँ एमेजॉन के अंदर भी आप लोगो देखने को मि दोस्तों के साथ जरूशे करना नहीं हो चैनल पर तो नीचे सब्सक्राइब पर डटन प्रेस करना प्रेस करना तो यह जो लापटाप में एक्स्क्लूजिब ली मुझे प्रवाइड किया है महालक्ष में इंफो सिस्टम जो की है गुहाटी के अंदर अगर आप लोगो को चाहिए लापटोप चाहिए या पीसी पार्ट चाहिए आप एसेसरी सरीश चाहिए तो यह विजिट महालक्ष में इंफो सिस्टम्स और अगर आप लोग गोहाटी से हो तो जरू से वीजिट करना नीचे उसका फुल एड्रेस और कॉंटक नमर मिल जागा डिस्क्रिशन ब Hef 15 का Pox अभी इसको ऊंबॉक्स है तो यहां पे उपर की तरफ अगर अगर देखते हैं तो यहां पर देखाई नीनिक क्यों है शालिया और यहां पर आपको लापटोप की बारे में स्पेसिफिकेशन वगेरा और इस साइड में अगर देखे तो यहां पर आप लोग वासुस का लोगो है तुफ गेमिंग लापटोप और लिखा गया है और पीछे की तरफ अगर देखते हो तो यहां पर सारे डिटेल यहां पर दी गई है इसका अगर गलित ऊसी के चलौह सीवि Cup को ब्रेक कर लिया विस बॉक्स को अन बॉक्स करते है ना यह रहा दुस्तों यहां पर आप लगो को बॉक्स देखनी को मिलता है और यहां पर एक आप लोग को श्टीकर देखने को मिलता है जो कि आप लोग चिपका सकते हो कहीं चाहते हो तो यह commercial sticker है जो कि बहुत ज़्यादा कूल लग रहा है यहां पर तो मैनुवल देखने को मिलता है जो कि यहां पर तफ की लिफलेट है आप लोग देख पार है लर्भ तक वर टफ काम करता यूजर गाइड बगारा है और यह लापताप की राइब यहां ती परकी आप लो तो यही था बॉक्स के अंदर और कुछ देखने को नहीं मिलता है तो अभी देखते हैं यहां पर लैपटॉप कैसा हमें देखने को मिलता है फॉस्ट लुक बहुत जादा इंट्रेस्टिंग होगा तो यह रहा इसका पैकेट यहां से हम लोग आपको को निकालते हैं तो इस रहा दोस्तो इसका फाइनल लुक जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है यहां पर लोगको दिखाई देगे एक आप लोगको टुफ की तई-उ-एफ लिखा हु आए ज्योंकि मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है यहां पर लिदेख पार हो फुल्ली मे दिखाए दिए बहुत ही अमीजिंग सी और यहां पर साइट के अंदर भी आप लोग को LED इंडिकेटर्स पगड़ा सारे दिखे जैसे के विचे साइट की बात करें तो यहां पर भी आपको एक यस्वी की सलोट मिलती है और के इंजिंग लॉक्स यहां जाए जुछ एखने को मिलता है उपर के डीजैन बहुत जादा एंच्छा लगए और साइठ शाही एयर फ्लो भी इस पर आप लोग को अच्छा पेनल के अंदर आप लोग देख पड़े हो बहुत जादा वेंड से एस कंपेड टू दा प्रीवियस मॉडल उपर की तरह आप लोग देखे तो यहां पर देखो यहां पर दो हनी का डिजाइन का जो पहले मिसिंग था यह नीचे की तरफ तो फुल मिसिंग था अभी यहां प बात करो यहां पर फ्रंट जो मैटल है यहां पर सिर्फ आप लोग मेटलिक बॉड़ी मिल जाती है और अगर मैं नीचे की तरफ की बात करो यह प्लास्टिक से बनाए गया तो हीट डिसपेशन के टाइम में यह उतना साथ हीट नहीं होना चाहिए यह सिंगल हैं आप लोग को यहां पर कट दिखाई दे रहा है जो बहुत ही अच्छा लग रहा है साथ यहां पर स्पेसिफिकेशन वगरा दी गई है कि यहां पर 83 ब्लेट फैन इस पर यूज किया गया है साथी साथ जो ही यहां पर दो आप लोग को सेकेंड एसेडी की स्लोट मिल दिया है और यहां पर टचपैट की बात करें तो यहां पर डेडिकेटेड बटन्स दो अलग अलग है जो कि आप लोग यहां पर देख पारे हो इसका साउंड कुछ ऐसा आप लोग को मिलता है और यह रहा टचपैड इसका तो टचपैड जो है तच फील तो इसका अच्छा ही है और कीबोर्ड लेयाउट की बात करें तो पुराना जो कीबोर्ड लेयाउट था वही हमें देखने को मिलता है डबलू एसडी में ट्रांस्परेंट की और साथ यहां पर आप लोग सेकते और कलर सपोर्ट करता है तो दिखने में मुझे फर्स्ट इंप्रेशन में अच्छा लगा उपर की तरफ यहां पर भी आप लोग को एक ग्रिल देखने को मिल जाती है जो बहुत ही अच्छी तरीका से काम करेंगा जब यहां पर ज्यादा हीट अप होगा तो यह भी काम करे बात करें डिस्प्ले की तो 144hz के डिस्प्ले है और यहां पर बात करूं बैजल की तो बहुत सदा पतले है इस बार डिजाइन के मामले में पतले बैजल दिया गया है तो पतले बैजल के साथ-साथ वेबकैम का सपोर्ट भी है लाप टॉप फर्स जब हात में आता है ना ब यह वाली जो जनेरेशन है इसके अंदर आप लोगों ज्यादा बेंस देखने को मिल जाती है ब्लेट के पासिटी हाई हो गई है और बहुत ज्यादा अच्छी चेंजस है जो मुझे बहुत अच्छा लगा यहां पर जो सॉफ्टर कस्टमाइजेशन है वह भी अच्छी है स अब यह बात करते हैं क्या स्पेसिफिकेशन है इस लापटोप के अंदर मुझे देखने को मिलता है राइजन सेवन प्रिफ्टी एइट हंडड़ एच जो के आट कोर और सोला थेट कर प्रसर है जो कि बहुत ही एमेजिंगली फास्ट है तो सोला एंभी के आप लोगों के देखने को मिल जाते हैं 3.2 GHz की बेस क्लॉक है और अप टू 4.4 GHz तक की आप लोगो बूस्ट क्लॉक मिल जाती है तो यहां पर TDP के बात करते हैं तो 45W की TDP है और 7 Nm के उपर बेस जो तो फास्ट प्पॉपॉमेंस तो ओविसली आप लोगो मिलेगा बैटली कांजमशन भी कम होने वाला है इस वाले लाप्ट पके अंदर बात करता हूँ यहां पर ग्राफिक्स की तो ग्राफिक्स देखो एक तो इंट्रीक्रेटर है रेडियों की ग्राफिक्स आप लोगों मिल जाती है जो की अच्छा खासा आप लोग को यहां पर काम करवा देगा अगर में बूस्त आप लोगो 95 वाट देखने को मिलती है फ्रीक्वेंसी यहां पर रन होता है वह है अप टू 1630 मेगार्ट तो आप लोगों एक फास्ट परफॉर्मिंग जो है ग्राफिक्स भी देखने को विलता है जो लगवक सारे गेम्स को इन अल्ट्रा सेटिंग चला देग मेरा यहां पर डूल चैनल कन्फिगरेशन में 88GB की दो रैम लगाएगी है और यहां पर अप लोग चाहे तो उसको अफ्ग्रेड भी कर सकतो तोड़ेज की बात करें तो स्टोड़ेज देखो यहां पर वन टीबी की मेरी जो मॉडल इसके अंदर SSD दीगे और एडिशनल SSD का स्लोट भी है जहां पर आप लोग SSD आसानी से डाल पाऊगे यह मुझे बहुत अच्छी लगी इस लाफ्टॉप की इस दिस्प्ले की बात का 16-9 की एस्पेक्ट रैशियो के साथ आता है डिस्प्ले जो की 920-1080 फूल एजी डिस्प्लेशन के IPS लेवल के डिस्प्ले है और आप लोगो 67% srgb देखने को मिलता है और बाकी details में कैसा picture quality है कैसी मेरी experience की वो में full review में ज़रूर शेयर करूंगा तो stay tuned for that अभी बात करते है ports की ports के मामने में सारे ports है RJ45 चाहिए HDMI चाहिए तीन आप लोगो 3.2 की USB port देखने को मिलते है के मदद से आप लोग आसानी से color change कर सकते हो यहाँ पे keyboard quality अच्छी खासी है जिसके मदद से आप लोग typing experience जो भी करोगे वह आप लोग को कोई दिखकर निया काई और यहाँ पे आप लोग को एक कैमरा देखने को मिलता है 720p की HD cam जो की आप लोग यूज कर सकते हो वीडियो में देखो यहाँ वाइफाई 6 का support है और Bluetooth 5.2 की technology है dual band की यहाँ ब्लूटूथ यूज की है तो Bluetooth भी आप लोगो fast देखने को मिलेगा as well as Wi-Fi इन दोनों में भी कोई दिक्कत नहीं है बैटरी की बात करो तो इस वाले machine के अंदर आप लोग को देखने को मिलता है 90Wh की बैटर तो यहाँ पर बैटरी बैटरी बैक आप के मामले में बहुत अच्छा result मुझे मिला है जो impressive है जो आपको further full review में पूरा complete detail में आप लोगो बताऊंगा यहाँ पर पावर एडप्टर आता है वो दोस्तों 200W की AC adapter है जो कि अच्छा का सा power delivery दे रहता है यहाँ पर फास्ट चा यहाँ पर cooling technology बहुत जाधा अच्छी की गए नी बैट जो है बहुत जबा कर दिया गया है और वहाँ पर जितने client उसको खोल दिया गया है और वहाँ पर प्राइजिंग कितनी है देखो यह वाला मॉडल जो है अभी तो फाइनली लिस्टेड नहीं है कहीं साइट पे भी साइट पे भी है भी तो प्राइजिंग नहीं है पर इसका प्राइज आप लोगो 1,25,000 के आसपास मिलेगा जो राइजन 7 का वेरियंट है और 1TB SSD के साथ जो वाला और यहां पर इसका जो एक्स्क्लोजिव शोरूम प्राइज है बाहर में वह भी लगबग 1,25,000 के आसपास ही है तो अभी तक फाइनल प्राइजिंग नहीं है जैसे मुझे स्टोर से फता चला मैंने आप लोग के साथ शेयर किया तो यह एक्स्क्लोजिव बहुत जल लगी जो मुझे बुरी लगी सब कुछ मैं बताने वाला हूं और साइसाथ गेमिंग रिवीव आएगा तो स्टे टून दाट दोस्व मिलते किसे अगले इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक लिए पुराने वीडियो को जाकर चेक आउट करो मिलते किसे अगले इं इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक लिए स्टे अलर्ट से सेव बाबाए